Hello everyone and I welcome to you all on Commerce Destination. आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं बंगाल की खाड़ी के बारे में, यानी कि आज की वीडियो में हम लोग बंगाल की खाड़ी के बारे में जानने के साथ साथ इससे जुड़े कुछ तथ्यों के बारे में भी जानने वाले हैं। साथ ही मैं आपको ऐसे तीन ट्रिक्स बताने वाली हूँ जिससे आप बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली सभी नदियों के नाम याद कर सकते हैं और वो तीनों ट्रिक में से जो भी ट्रिक आपको ईजी लगता है वो आप याद करिए, उसे आप अपनी कॉपी में नोट डाउन करिए ताकि आने वाली परीक्षाओं के लिए आपके लिए अच्छा हो सके। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। बंगाली खाड़ी हिंद महासागर के उत्तर पूर्वी हिस्से में स्थित है। यह वास्तव में एक त्रिकोणीय आकार का नमक पानी का समुद्र है। खाड़ी पूर्व में मलय प्रायद्वीप और पश्चिम में भारतीय उपमहाद्वीप से घिरा हुआ है। खाड़ी क्षेत्र का उत्तरी भाग बंगाल क्षेत्र में है, जिसमें भारतीय राज्य पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश शामिल है। जैसे कि यह बंगाल क्षेत्र को घेरे हुए है, खाड़ी ने बंगाल की खाड़ी का नाम लिया है। दक्षिणी युक्तियां श्रीलंका के द्वीप देश और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के भारतीय केंद्र शासित प्रदेश को हाशिए पर रखती है। गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, गंगा और ब्रह्मपुत्र सहित कई बड़ी नदियां इसमें बहती हैं। आइए अब कुछ ऐसी नदियों के नाम जान लेते हैं और कुछ तथ्यों के बारे में जान लेते हैं जो बंगाली खाड़ी के बारे में है। पहला है प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। दूसरा पॉइंट ये है, भारतीय प्रायद्वीप में अनेक नदियां प्रवाहित हैं। तीसरा है, मैदानी भाग की नदियों की अपेक्षा प्रायद्वीपीय भारत की नदियां आकार में छोटी हैं। यहाँ की नदियां अधिकांशतः मौसमी हैं और वर्षा पर आश्रित हैं। वर्षा ऋतु में इन नदियों के जल स्तर में वृद्धि हो जाती है, पर शुष्क ऋतु में इनका जल स्तर काफी कम हो जाता है। इस क्षेत्र की नदियां कम गहरी हैं, परंतु इन नदियों की घाटियां चौड़ी हैं और इनकी अपरदन क्षमता लगभग समाप्त हो चुकी है। आइए अब आखिरी तथ्य के बारे में जानते हैं। अधिकांश नदियां बंगाली खाड़ी में गिरती हैं, कुछ नदियां अरब सागर में गिरती हैं और कुछ नदियां गंगा और यमुना नदी में जाकर मिल जाती हैं। आइए ऐसी नौ नदियों के बारे में जान लेते हैं जो बंगाली खाड़ी में गिरती हैं। बंगाली खाड़ी में कुल नौ प्रमुख नदियां जाकर मिलती हैं, जिनके नाम हैं कृष्णा, कावेरी, स्वर्णरेखा, ब्रह्मपुत्रा, बैतरणी, महानदी, गोदावरी, गंगा और ब्राह्मणी नदी। बंगाल की खाड़ी इक्कीस लाख बहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैली हुई है। गंगा, ब्रह्मपुत्रा, इरावदी, गोदावरी, महानदी, कृष्णा और कावेरी जैसी कई बड़ी नदियां बंगाल की खाड़ी में अपना पानी बहाती हैं।
सबसे छोटी नदी जो खाड़ी में बहती है कोउम नदी है। इसकी लंबाई चौसठ किलोमीटर है। सुंदरबन बंगाल की खाड़ी में गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना नदियों के डेल्टा पर स्थित है। म्यांमार की अयारवाड़ी नदी भी अपना पानी खाड़ी में बहाती है। आइए अब जान लेते हैं हिमालय से निकलने वाली नदियों और प्रायद्वीपीय भारत की नदियों में क्या अंतर है। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और ख़ासतौर पे उन लोगों के लिए जिनको लगता है कि सोशल स्टडी में जो ज्योग्राफी सब्जेक्ट है उससे कुछ क्वेश्चंस आ सकते हैं जो कि इसी टॉपिक से रिलेटेड हैं, तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं, नहीं तो वीडियो को आप स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं। और बाकी जो तीनों ट्रिक के लिए आपने इस वीडियो को ऑन किया होगा वही तीनों ट्रिक्स देखिए, नोट डाउन करिए, समझिए और वीडियो देखना बंद कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको और अलग इन्फॉर्मेशन और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इस वीडियो को देखते रहिए। प्रायद्वीपीय भारत की नदियां बहुत प्राचीन है, जबकि हिमालय की नदियां नवीन हैं। अब प्राचीन और नवीन का मतलब तो आपको मालूम ही होगा। प्राचीन मतलब पुराना, नवीन मतलब नया, ठीक है। प्रायद्वीपीय भारत की नदियां बहुत प्राचीन है, जबकि हिमालय की नदियां नवीन है। हिमालय की नदियां अपनी सुव्यवस्था में है और ये नदियां अभी भी अपनी घाटी को गहरा कर रही हैं, जबकि प्रायद्वीपीय भारत की नदियां अपनी प्रौढ़ावस्था में हैं। याद रखिए, जो प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हैं इन्हें हम बहुत प्राचीन नदी कह रहे हैं। बात समझ में आ रही होगी आप लोगों को। इसका तात्पर्य यह है कि प्रायद्वीपीय भारत की नदियां अपनी घाटी को गहरा करने का काम लगभग समाप्त कर चुकी हैं और आधार तल को प्राप्त कर चुकी हैं। किसी भी नदी का आधार तल समुद्र तल होता है। हिमालय से निकलने वाली नदियां उत्तर भारत के मैदान में पहुंचकर विस्पर्ण करती हुई चलती हैं और कभी-कभी ये नदियां विस्पर्ण करते हुए अपना रास्ता बदल देती हैं। विस्पर्ण मतलब क्या होता है आपके स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा। और मैं कोशिश यही करती हूँ कि आपको अपनी वीडियो में जो भी बातें बताती हूँ, कोई ऐसा स्टूडेंट जो कि इंग्लिश मीडियम का है और वो भी ये वीडियो देख रहा है, तो कुछ ऐसे वर्ड्स जो कि हिंदी वर्ड्स हैं, अगर वो मेरे को लगते हैं कि कठिन हो सकते हैं उन लोगों के लिए, तो मैं स्क्रीन पर उनका मीनिंग भी अलग से दे देती हूँ ताकि उन लोगों के लिए ईजी हो जाए। और जो मेरे इस चैनल को बहुत समय से फॉलो कर रहे हैं वो देखे होंगे मेरे बाकी वीडियोस में भी, जब भी मुझे लगता है कि कोई ऐसा शब्द है जो कि हार्ड हो सकता है तो मैं उसका मीनिंग भी आपको स्क्रीन पर शो कर देती हूँ। आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। अब चलिए हम बढ़ते हैं उन तीनों ट्रिक्स की तरफ जो मैं आज आपको बताने वाली हूँ। तो जो पहली ट्रिक है वो है ब्रह्मा की गोद में गंगा। ये वो प्रमुख नदियां हैं जो बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं और इसका पहला ट्रिक ये है ब्रह्मा की गोद में गंगा। तो ब्रह्मा से हम लोग ब्रह्मपुत्र याद रखेंगे।
की से कृष्णा कावेरी दोनों ही नदियों के नाम याद रखेंगे, गोद से गोदावरी, में से महानदी और गंगा से गंगा नदी को याद रखेंगे। याद रखिए कि ये वही नदियां हैं जो कि बंगाली खाड़ी में गिरती हैं। आइए एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। ब्रह्मा की गोद में गंगा, ब्रह्मा से ब्रह्मपुत्र, की से कृष्णा कावेरी, गोद से गोदावरी, में से महानदी और गंगा से गंगा नदी को याद रखेंगे। आइए बढ़ते हैं अपने दूसरे ट्रिक की तरफ। हमारी दूसरी ट्रिक है बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों का। ये जो दूसरा ट्रिक है वो है पीएम ब्राह्मण स्वर्ण वे गए गंगा गोदावरी कृष्णा कावेरी। पीएम ब्राह्मण स्वर्ण वे गए गंगा गोदावरी कृष्णा कावेरी। पीएम, तो पीएम में जो पी है उससे हम लोग पुन्नार नदी याद रखेंगे, एम से महानदी, ब्राह्मण स्वर्ण वे गए तो ब्राह्मण से हम लोग ब्राह्मणी नदी याद रखेंगे, स्वर्ण से स्वर्ण रेखा नदी, वे गए से वैगई नदी, गंगा से गंगा नदी, गोदावरी से गोदावरी नदी, कृष्णा से कृष्णा नदी और कावेरी से कावेरी नदी को याद रखेंगे। आपको ये भी ध्यान देना होगा कि इस तीनों ट्रिक के माध्यम से आपको कितनी नदियों के नाम याद हो रहे हैं, ठीक है। और जो भी ट्रिक आपको इजी लग रही है उसे ही आपको याद रखना है। देखिए बात ऐसी है कि एग्जाम में हम लोगों को प्रमुख जो नदियां हैं उनके ही नाम पूछे जाते हैं और कोई हाई लेवल का एग्जाम होता है तो उससे हम लोग से पूछा जा सकता है कि स्वर्ण रेखा नदी कौन सी खाड़ी में गिरती है, तो ये भी पूछा जा सकता है। तो ऐसे कुछ नदियों के नाम जो आपको लगता है कि मेरे को किस लेवल का एग्जाम दे रहा है और कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं। आजकल के तो सारे ही एग्जाम के जो क्वेश्चंस होते हैं वो टफ होते हैं, अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो मैं कोशिश करती हूँ कि अपने वीडियो में उन सभी ट्रिक्स को इंक्लूड करूँ, क्योंकि अलग-अलग ट्रिक्स होता है और अलग-अलग ट्रिक्स में आप लोग अलग-अलग नामों को, मतलब कि अलग-अलग नाम तो मैं नहीं कह सकती हूँ, लेकिन हाँ संख्या कुछ कम ज़्यादा हो सकती है। तो तीनों ट्रिक में नदियों की संख्याएं कुछ में कम है कुछ में ज़्यादा है। जो आपको इजी लग रहा है, परफेक्ट अपने लिए ट्रिक लग रहा है, उसे आप लोग याद कर लीजिए। देखिए एक बार फिर से हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। पीएम ब्राह्मण स्वर्णवे गए गंगा गोदावरी कृष्णा कावेरी। पीएम से हम लोग पी से पुनार, एम से महानदी, ब्राह्मण से ब्राह्मणी नदी, स्वर्ण से स्वर्ण रेखा नदी, वे गए से वैगई नदी, गंगा से गंगा नदी, गोदावरी से गोदावरी नदी, कृष्णा से कृष्णा नदी और कावेरी से हम लोग कावेरी नदी को याद कर रहे हैं। अब बढ़ते हैं हम अपने तीसरे ट्रिक पर, और प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कौन सी ट्रिक आपको सबसे अच्छी लगी और आज की वीडियो आपको कैसी लग रही है। प्लीज़ लाइक के द्वारा मुझे ज़रूर बताइए ताकि मुझे पता चले कि आपको मेरी मेहनत कितनी पसंद आ रही है। और अगर लाइक्स कम आते हैं तो मुझे ऑटोमेटिकली पता चल जाता है कि मुझे और कितनी मेहनत करने की ज़रूरत है। इसके साथ साथ आप मुझे ये भी बता सकते हैं कि आप नेक्स्ट वीडियो किस ट्रिक्स पर चाहते हैं और आपके अकॉर्डिंग मैं वो ट्रिक वाली वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। देखिए जो तीसरा ट्रिक है वो है पीएम की गोद में रेखा का कब विलय हुआ? एमपी की गोद में रेखा का कब विलय हुआ? तो देखिए यहाँ पर क्या है ना कि आप लोग एमपी बोलिए या पीएम बोलिए, बात तो एक ही है, लेकिन आपको जैसे भी आसान लग रहा है बोलना वैसे आप बोल सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है ना कि एमपी की गोद में रेखा का कब विलय हुआ। ओके, तो एमपी से आप लोग जैसे कि मम्मी पापा होते हैं तो मम्मी पापा की गोद में रेखा का कब विलय हुआ, तो ऐसे भी कुछ आप लोग याद कर सकते हैं। मतलब अपनी तरफ से भी आप कुछ इसमें इंक्लूड करके याद कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि मैंने वीडियो बनाया है और मेरा जो आ, मेरा जो याद करने का या बनाने का ट्रिक्स का जो तरीका है, जो मेरा दिमाग है, वो हल्का सा अलग हो सकता है, सबका यूनिक होता है माइंड। तो आपको जैसा लगता है कि आप याद कर सकते हैं वैसे आप याद करिए। देखिए यहाँ पे एमपी, एमपी आपको याद नहीं रहता तो मम्मी पापा तो याद रहते ही हैं, मम्मी पापा ऐसे याद कर लीजिए। मम्मी पापा की गोद में रेखा का कब विलय हुआ, तो एम से आप लोग महानदी याद रखेंगे, पी से पुन्नार, यहाँ पे जो की है वो साइलेंट है, गोद से गोदावरी और गंगा दोनों ही नदी को आप याद करेंगे, रेखा से स्वर्ण रेखा, का से कावेरी। कब विलय हुआ, तो कब विलय हुआ में क से कृष्णा, ब से ब्राह्मणी, विलय में वेगई नदी को हम लोग याद करेंगे। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। मम्मी पापा की गोद में रेखा का कब विलय हुआ? मम्मी पापा, तो म, म महानदी, प पुन्नार, गोद गोदावरी और ग जो इसमें शब्द आ रहा है ना, इससे क्या है ना कि गोद से आप लोग गंगा गोदावरी दोनों ही याद करना है आप लोगों को, इस बात का ध्यान रखिएगा। रेखा से स्वर्ण रेखा, का से कावेरी, कब विलय हुआ, तो कब में क से कृष्णा और जो इसमें ब आ रहा है उससे ब्राह्मणी, विलय से वेगई नदी को याद करेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और सभी को हंसाते रहिए। आपकी आने वाली परीक्षाओं के लिए मेरी तरफ से ऑल द वेरी बेस्ट.